नमस्कार, मराथा विद्या प्रसारत समाद 15 द्वारा संचली, K.R.T.R.D.H. Commerce, A.M. Science, अर्थत KTHM College नासिक, विभाग हिंदी, प्रक्षा S.Y.B.S.C., ट्रेनिश्टर जीदिन कविता स्ताहिक्ते के अंतरगर्द, आज हम हिंदी के प्रसिद्ध कवी सर्वेश्वर दयाल सक्तेना द्वारा लिखित प्रसिद्ध कविता भूर, इसका अध्युन करने माले हैं, मैं डॉक्तर जब्धिश कर दीश्टर, आईए सर्वक्रतम हम कवी परिचे करते हैं सर्वेश्वर दयाल सक्तेना का जन 15 सितमबर सन 1927 को उत्तर प्रडश के बस्ती जिले में हुआ था, दिक्षा दिक्षा बस्ती वारानसी और इलहाबाद में हुए सक्तेनान के साहितिक व्यक्षित्व का निर्मान इलहाबाद के साहितिक परिवेश में ही हुआ था परिमर संस्ता और उसके सहयोगियों के संपर्क में वे लोहिया और उनकी समाजवादी विचारधरा से प्रभावित थे तिसरा सब तक के वे कभी सर्वेश्वर नई कभिता के प्रवर्तक कभी है दिन्मान पत्रिका से उनका गहाम संबन्द था और उसमें चर्चे और चर्खे उनका लोग प्रियस संबधा सर्वेश्वर की काभ्य कुरूतिया है काट की घंटिया बास का पुल एक सुनी नाव गर्म हवाए पुआनो नदी जंगल का दर्थ और खूंटियों पर तंगे लोग कोई मेरे साथ चले मर्नो प्रांत प्रकाशित काव्य संग रहें सुने चौकटे सोया हुआ जल पागल कुप्तो का मतिहा उनके चर्चित उपन्याद और कच्ची सड़क अंधेरे पर अंधेरा बदला हुआ कौन कहान संग रहें बकरी सक्तेना का जन प्रिय नाचत है नए कविता की विकास यात्रा में सक्तेना की अमीद ठाफ है उनकी कविताए समकाली मिस्तामाजिक एवम राजनेतिक यद्खार्थों से ओध प्रोत है देश की विसंगतिया और आमादमिकी स्किपी उनकी कविताओं का स्केंद्रिय विशे है, प्रमाय का सत्य कथन उनका सविक्रम था, इस सत्य कथन के लिए उन्होंने नगर जीवन के साथ ग्राम जीवन को भी समीटा है, सर्वेश्वर ने अपनी कविताओं में स्वतंद्र भारत के वन्चित उपेक्षित जाधरन जन की पीड़ा सथा संगहश को सल्पी के साथ उपे राहे, संप्रेशन की सहष्टा उनकी कविता का विशेश दुन है, साधरन बोल्चाल की भाशा, सार्तक नविन बिम्ब प्रयोग, ठलका फूलका व्यंग और विसंगतिया और विडम बना का निसंग उद्धाटन उनकी शिल्पगत खोबियादी है, तक कालिन कविता में जिन कवियों ने अपनी प्रासंग लिक्ताब बनाए रखी, उनमें सरदेश्वर सर्वपरिश इनका नीधन 30 सितंबर सन 1922 में हुआ था, आएए इनके द्वारा लिकित कविता भूख इसका अध्येन करते हैं, सर्वपरिशम कविता पाट जब भी भूख से लड़ने, कोई खड़ा हो जाता है, सुन्दर दिखने लगता है जपटता बाज, फन उठाएं साफ, दो पेरों पर खड़ी, काटों से नन्नी पतिया खती बकरी दबे पाव ज़ाड़ियों में चलता चीता, दाल पर उल्टा लटका, फल फुतरता तोता, या इन सब की जगह आग्मी होता जब भी भूख से लड़ने, कोई खरा हो जाता है, सुन्दर दिखने लगता है आईए, इन सबीताओं की पंक्तियों में बसा हुआ गहरा अर्थ, सबीता का भाव विश्व समश्ट है सबी कहा रहा है, सबीताओं का शिर्षक ही है, भूख, महत्वपूर्न शिर्षक दिया गया है, भूख हमने जो कवी परिचे देखा है, यथार्थ को उन्होंने अपने कहव्य सहित्य द्वारा जंता के सामनी लाने का प्रयास्टिया हुआ उसी के अंतरगत भूख यह शप्ट ऐसा है, कि जो आज भी भारत वर्ष में प्रमुक्ष समस्या बनी हुए है या भूख मिताने के लिए संगर्ष रत लोगों को भारत में आज भी देखा जाता है इसी भाव को केंद्रिता में रखते हुए उनके उस सौंबर्यों को अलग द्रिष्टि से उकेरने का सार्य गविता में दुआ है वह इस प्रकार के हैं सबीने उस भूख की समता को या भूख को मिताने के लिए यक्ती जब संगर्ष करता है लड़ता है वो कोई न कोई प्रयास करता है उस प्रयास को अच्छे भाव से एक उचित्त धंग से सौंदर्य बुद्धी से देखा हुआ है वह इन पंक्यों में है जैसे है जब भी भूख से लड़ने कोई खड़ा हो जाता है सौंदर दिखने लगता है जब भी भूख से लड़ने कोई खड़ा हो जाता है सौंदर दिखने लगता है अब इसके लिए वह उधारन दे रहे हैं पहला उधारन है जपट का बाच यहाँ पर हमने देखा है आसमान में गिरिक्यां लेने वाला जो बाज होता है वह जब इसे सिकार दिखाई देती है भूख लगी होती है तो वह आसमान से जिस गती से धरती पर आकर अपना सिकार उठाकर लेकर जाता है तो वह देखने जौके होता है वह अनुपम होता है उसकी गती उसकी लए वह प्रहार अलगी होता है वह उसका सौन्डर लेका है फन उठाए स्ताफ हमने यह भी देखा है स्ताफ जब अपना फन उठाता है तो वसकी कार के लिए यह उठाता है तो उसका वह फन उठाया हुआ जो शेरीर होता है, हित्ता होता है उसी में वह स्वादर्य भी हित्ता होता है या कभी कह रहे है एक छोटा सा उधारं देरे है कि वह नन्नी सी बकरी जो काटीले पौदों से भी पत्या खाती है नन्नी पत्या खा रही है, काटे हैं, आसपास काटे हैं, काटों से वह अपना भूजन कर रही है या काटों में जाकर उनसे लड़कर अपना भूजन प्राप्त कर रही है, वह उसका संगे होना, पैर जो है वह उपर उठे होना, यह भी सौंदर्य को इखा रहा है आगे बता रहे हैं दबे पाम जाडियों में चलता चीता, चीता की भी यह विशेष्टा होती है, जब वह किसी का शिकार करना चाहता है, तो अपने पैर वह धीरे धीरे डालता हुआ आगे बढ़ता है, अपने पैरों की आहट शिकार करने वाले प्रानी पर या उसे न मालुम हो जाए, इसलिए वह धीरे धीरे से चलता है, और धपट कर अपना शिकार करता है। या तभी कह रहा है, डाल पर उल्टा लटका फल कितरता सोता है, पर हमने देखा है, सोता बैठा है, लेकिन यहाँ पर वह फल खा रहा है, फल खाने के लिए जो पेड़ से लगते हुए फल होते है, वह नीचे के और होती है, सोता पके हुए फल खाने के लिए उल्टा लट अब कविता की महत्वपूर्न सौवेदना यहां इन दो पंकियों में अभी वेक्तोफी है वह कह रहे है यहां इन सब की जगह आदमी होता यहां जो उन्हें उधारंदे बाच का दिया, साप का दिया, बकरी का दिया, चिते का दिया या तोपे का दिया यह संगर्श कर रहा है यह संगर्श करने वाले प्रानी पशुपंचे है उन्हीं की जगह आदमी होता तो अर्था धूक मिटाने के लिए मनुश्वी ऐसे ही प्रयास करता है, तंघर्ष वर्रत रहता है, उसी का जब ऐसा तंघर्ष शिल रहना धूक मिटाने के लिए तो कभी कह रहा है जब भी पूख से लड़ने कोई ख़रा हो जाता है, संदर दिख में लगता है, तो मनुश्व का भी पूख के लिए संगर्ष करना, वह एक संदर्था निर्मान करने वाली बात है, जब संगर्ष करना अभिमान की बात है, उसका लड़ना, उसका जजबा, यह सब कुछ उसे प्रेरना देने वाली बात से, कभी ने इसी बात को हमारे सामने प्रस्थ किया है, अर्था कविता के मध्यम से कभी उस आदमी को और प्रेरित कर रहे है, वह मध्यमवर्गिय जी जीविशा के लिए जीने वाले व्यक्ति, या अपनी और से प्रयास रत कर्म करने वाले व्य कि उन व्यक्तियों को और प्रेरिट कर रहे हैं, उनका लड़ना, संगर्ष करना यह भी बहुत सुन्दर होता है, इसी बात को कविता के मज़न से कवी ने हमारे सामने प्रस्टुत किया है, संग्सेप में कविता का सार इस प्रकार हम बताएगे, क्रस्टुत कविता में कवी ने भूख के संदर में बहुत ही भाव पूर्ण पंकिया प्रुजित की है, कवी का कहना है कि भूख से लड़ने को जगदी को संदर्ष करता है, सब वह संदर दिखने लगता है, जैसे बाच की जपतने की गती साफ का फन उठाना, काटिले पौदों से उचक कर पत्तिया खाती बकरी, पहाव दबा कर जड़ियों में सल्का चिता, और फल कितरने के लिए जाल पर उल्टा लटा उता, और आपकी इन सब जगह पर एक महत तो पूर्ण ब्यक्ति जो है मनुष्य उस्तादी संघर्ष उतना ही संदर होता है, इसे बाच के सबी ने अपने कविता के माध्यां के उजागर किया हुआ है, इसकतार यह कविता यहाँ पर समाप्त होती है, धन्यवाद